Hello friends, bright E-learning के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि जीएसटी के अंदर जो GSTR 1 return होती है वो कैसे फाइल करते हैं और कौन-कौन से डेटा आता है। तो फर्स्ट यहाँ स्टार्ट करते हैं, सर्विस पे जाते हैं। सर्विस के अंदर रिटर्न्स और रिटर्न्स के अंदर आता है रिटर्न डैशबोर्ड। रिटर्न डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फाइनेंस ईयर आता है, फाइनेंस ईयर 22-23 दे रखा है, क्वार्टर फर्स्ट अप्रैल टू जून दे रखा है और पीरियड यहाँ पे जून दे रखा है। जो Q R M P scheme में होते हैं उनको स्टार्टिंग के 2 महीने में I F F fill करना होता है और क्वार्टर एंड का लास्ट मंथ में GSTR 1 file करना होता है। तो इस केस में GSTR 1 file करेंगे तो जून पीरियड सेलेक्ट करके सर्च पे क्लिक करेंगे। सर्च पे क्लिक करने के बाद यहाँ आता है detail of outward supply of goods and service GSTR 1 quarterly basis और यहाँ ड्यू डेट शो कर रही है। जाना है सबसे पहले प्रिपेयर ऑनलाइन पे। प्रिपेयर ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ कुछ टेबल्स खुलती है, टेबल्स के अंदर कुछ डेटा है, यहाँ पे डेटा फिल करेंगे वो शो होगा। फर्स्ट यहाँ पे दे रखा है table four A, four B, six B, six C और यहाँ पे दे रखा है B to B. B to B का मतलब होता है बिजनेस टू बिजनेस। तो फर्स्ट यहाँ पे क्लिक करते हैं, ऐड पे क्लिक करेंगे और जो भी इनवॉइस बी टू बी के अंदर बिजनेस टू बिजनेस में सेल किए हैं वो यहाँ पे फिल कर देंगे। नोट लेकिन यहाँ पे इम्पोर्टेंट ये है कि अगर I F F fill कर रहे हैं और स्टार्टिंग के 2 महीने में अप्रैल और मई, इस केस में अगर I F F fill कर दिए हैं तो जून में अप्रैल और मई के जो बी टू बी के बिल है वो नहीं आएंगे, वो केवल और केवल क्वार्टर एंड मंथ जो जून है उसी के बिल आएंगे। तो इसमें जो भी जून के बिल होंगे वो लिखेंगे। फर्स्ट यहाँ पे दे रखा है रिसिपेंट जीएसटी नंबर, मतलब जिसको सेल कर रहे हैं पार्टी के उसके जीएसटी नंबर लिखेंगे। जीएसटी नंबर लिखते ही ऑटोमेटिकली यहाँ पे नेम शो हो जाएगा। तो मैं अब जीएसटी नंबर लिख रहा हूँ। जीएसटी नंबर कैपिटल लेटर में लिखना है तो यहाँ पे अगेन मैं कैपिटल लेटर में जीएसटी नंबर लिख रहा हूँ। जीएसटी नंबर लिखते हैं यहाँ पे आ जाएगा नेम। नेम लिखने के बाद नेक्स्ट आता है यहाँ पे इनवॉइस नंबर, जो भी इनवॉइस नंबर होगा यहाँ पे इनवॉइस नंबर लिखेंगे। इनवॉइस की डेट, जो भी इनवॉइस की डेट होगी वो इनवॉइस की डेट लिखेंगे। और total invoice value, total invoice value यहाँ पे है जो भी होगी वो इनवॉइस वैल्यू यहाँ पे फिल कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे आइटम डिटेल में आएंगे और आइटम डिटेल में जो भी आइटम जीएसटी के अंदर है तो यहाँ 18% के अंदर है तो मैं यहाँ पे 18% वाले में टैक्सेबल वैल्यू लिख दूंगा तो ऑटोमेटिकली टैक्स यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे।
और सेव पे क्लिक करने के बाद रिकॉर्ड सेव हो गया। अगेन यहाँ पे जितने भी बिल होंगे बी टू बी के सभी बिल यहाँ पे सेव कर देंगे और बैक पे जाएंगे। बैक लेने के बाद यहाँ जितने भी बिल होंगे सभी बिल और पार्टी वाइज शो हो जाएंगे। अगेन बैक करेंगे। नेक्स्ट आता है टेबल फाइव ए, जिसमें आता है B to C large invoice. B to C large invoice का मतलब है कि ऐसा इनवॉइस जो ढाई लाख से अधिक का हो और B to C business to customer या कंज्यूमर हो, उसकी डिटेल यहाँ पे होगी। तो जैसे यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ ऐड का ऑप्शन आएगा, ऐड पे क्लिक करेंगे। ऐड पे क्लिक करने के बाद फर्स्ट यहाँ पे देखा है P O S place of supply, उसके बाद लिखेंगे इनवॉइस नंबर, इनवॉइस डेट और यहाँ पे टोटल इनवॉइस वैल्यू और वैसे ही आइटम डिटेल जो भी है वो लिख के सेव कर देंगे। फिर बैक कर लेंगे। हमारे केस में इसमें डेटा नहीं है तो इसमें कोई भी डेटा फिल नहीं करेंगे। नेक्स्ट आता है सिक्स ए एक्सपोर्ट इनवॉइस। अगर मान लो विदेश वगैरह में माल भेज रहे हैं, सेल्स कर रहे हैं आउट ऑफ कंट्री, तो यहाँ पे एक्सपोर्ट इनवॉइस वाले डिटेल यहाँ पे फिल करेंगे। फर्स्ट यहाँ पे ऐड रिकॉर्ड पे जाएंगे। ऐड रिकॉर्ड पे जाने के बाद यहाँ invoice number, date, invoice date, port number जिस पोर्ट से माल जा रहा है, shipping bill number, shipping bill जो शिपिंग बिल जा रहा है उसकी डिटेल यहाँ पे आएगी, शिपिंग की डेट, एक्सपोर्ट की डेट आ जाएगी, इनवॉइस वैल्यू आ जाएगी। उसके बाद विद पेमेंट या विदाउट पेमेंट जिस भी माध्यम से होगा वो सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे जीएसटी रेट जो भी होगी या जीरो रेटेड है तो उस हिसाब से यहाँ पे लिख के और सेव कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे दे रखा है टेबल नंबर सेवन और सेवन में दे रखा है B to C other. B to C other का मतलब है कि ऐसा इनवॉइस जो ढाई लाख से कम हो और किसी कस्टमर या कंज्यूमर को दिया जाए। तो जो जितने भी ऑनलाइन फ्लिपकार्ट, अमेजन वगैरह के बिल होते हैं जो बी टू सी में जाते हैं, उन सब की डिटेल बी टू सी वाले ऑप्शन में यहाँ पे फिल करते हैं। तो मैं यहाँ क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ ऐड रिकॉर्ड पे जाएंगे। ऐड रिकॉर्ड पे जाने के बाद फर्स्ट यहाँ पे दे रखा है P O S place of supply, कौन से राज्य में आपने सप्लाई दी है, तो यहाँ आंध्र प्रदेश या जो भी आप स्टेट सेलेक्ट कर लोगे वो सेलेक्ट करना है। इसके बाद टैक्सेबल वैल्यू, टैक्सेबल वैल्यू का मतलब जितने का आपने सेल की है, तो यहाँ टैक्सेबल वैल्यू मान लेता हूँ दस हज़ार रुपये। इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट रेट जो भी होगा यहाँ पे ऑटोमेटिकली स्टेट सेलेक्ट करते ही आ जाएगा। इसके बाद जीएसटी रेट, जिस जीएसटी में आपने सेल किया वो, और इसके बाद आईजीएसटी, एसजीएसटी, सीजीएसटी जो भी होगा ऑटोमेटिकली यहाँ पे पीओएस सेलेक्ट करने से यहाँ पे आ जाएगा अमाउंट और सेव करना है। जितने भी बिल होंगे बी टू सी अदर के वो सारे बिल यहाँ पे अपलोड करना है और सेव करते जाना है। जैसे ही सेव करके बैक करेंगे यहाँ पे सभी स्टेट वाइज डिटेल यहाँ पे आ जाएगी और फिर अगेन यहाँ पे बैक करना है। बैक करने के बाद नेक्स्ट यहाँ पे आता है table eight A, eight B, eight C, eight D, nil rated supply. अगर मान लो कोई नील रेटेड सप्लाई आपने की है तो उसकी डिटेल यहाँ पे फिल करेंगे, जिसमें आ जाता है nil rated supply, exempt supply या नॉन जीएसटी सप्लाई, तीनों, जिसमें intra state supply registered person, intra state supply unregistered person, inter state supply registered person, inter state supply unregistered person, जो भी डिटेल होगी यहाँ पे फिल करके सेव कर देंगे और बैक कर लेंगे।
नेक्स्ट यहाँ पे दे रखा है nine B credit debit note registered person. अगर रजिस्टर्ड पर्सन के केस में डेबिट क्रेडिट नोट है तो उसकी डिटेल यहाँ पे फिल करेंगे। ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे। ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे वही पार्टी जीएसटी नंबर, इसके बाद debit credit note number, debit credit note date, debit या क्रेडिट नोट जो भी होगा वो, और लास्ट में सेव कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे दे रखा है credit debit note unregistered person. अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन के केस में डेबिट क्रेडिट नोट है तो उसके लिए टेबल नाइन बी अनरजिस्टर्ड वाले ऑप्शन पे जाएंगे। अगेन यहाँ पे ऐड रिकॉर्ड पे जाएंगे और यहाँ पे बी टू सी अदर जो भी डिटेल है, इसके बाद यहाँ पे डिटेल लिख देंगे, क्रेडिट डेबिट नोट और जो भी डिटेल होगी वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे B to C L export with payment और एक्सपोर्ट विदाउट पेमेंट जो भी होगा वो सेलेक्ट करके बाकी डिटेल जो इधर की फिल करके सेव कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे दे रखा है table eleven A oblique one, eleven A oblique B, tax liability advance received. अगर कोई एडवांस रिसीव्ड किया है सेल्स के अगेंस्ट में तो उसकी डिटेल यहाँ पे शो करनी है और उसको एडजस्ट करेंगे तब उसकी डिटेल यहाँ पे शो करनी है। Table eleven B oblique A, eleven B oblique two. इसके बाद आता है H S N Y summary. H S N Y summary का मतलब है कि जितनी भी सेल किए हैं, अब यहाँ पे ये देखना जरूरी है कि अगर I F F आपने फिल किया है पहले तो I F F में H S N Y summary नहीं आती, तो अप्रैल, मई और जून इसके इसमें तीनों महीने के जो भी H S N Y summary होगी अलग अलग एच एस एन वाई पूरी डिटेल फिल करनी है और डॉक्यूमेंट्स इशू भी अलग जो डिटेल होगी यहाँ पे तीनों महीने के एक साथ फिल करेंगे। तो H S N Y summary पे जाएंगे, उसके बाद जितने एच एस एन कोड का जितना माल सेल किया हो उसकी डिटेल आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पे अपनी क्वांटिटी किस में है, केजी है, पीस है, जो भी है, तो यहाँ केजी है, किलोग्राम में यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। क्वांटिटी जितनी सेल करते हैं तो मान, मान लेता हूँ पंद्रह सौ क्वांटिटी है और इसकी टैक्सेबल वैल्यू टोटल दस बीस हज़ार रुपये है। यहाँ पे कितनी जीएसटी है तो यहाँ पे जीएसटी लिख देंगे, तो यहाँ पे S G S T, C G S T जो भी अमाउंट होगा वो लिख देंगे। तो इस केस में नौ सौ रुपये एस जी एस टी है, नौ सौ रुपये सी जी एस टी है और अठारह सौ रुपये आई जी एस टी है। तो यहाँ पे जैसे ऐड पे क्लिक करेंगे, ऐड पे क्लिक करने के बाद सेव पे जाएंगे, सेव पे जाने के बाद बैक करेंगे, बैक करने के बाद यहाँ डेटा शो होगा। डॉक्यूमेंट्स इशू, डॉक्यूमेंट्स इशू का मतलब है कि जितने भी सेल्स के इनवॉइस सेल किए, जितने भी इनवॉइस सेल किए हैं, जैसे इनवॉइस टेन से लेके इलेवन तक सेल किए हैं, टोटल टू इनवॉइस कैंसिल हुए जीरो। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, सेव पे। सेव पे क्लिक करने के बाद अगेन यहाँ रिफ्रेश करेंगे। रिफ्रेश करते ही यहाँ पे डेटा शो होने लग जाएगा, जितनी भी डिटेल होगी यहाँ पे पूरी डिटेल फिल करेंगे। लास्ट में यहाँ पे दे रखा है जनरेट समरी, रीसेट और download detail from e invoice Excel. तो यहाँ पे जनरेट समरी पे क्लिक करेंगे। जनरेट समरी पे क्लिक करने के बाद यहाँ रिफ्रेश के लिए बोल रहा है, कुछ टाइम बाद रिफ्रेश करेंगे। रिफ्रेश करने के बाद यहाँ प्रोसेस टू फाइल पे फाइल समरी पे क्लिक करेंगे। प्रोसेस टू फाइल समरी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पूरी डिटेल जो फिल किया है वो table four, four B, five A, six A, six B, six C, seven, eight, nine A, nine A, nine A, nine A जो भी है वो detail, nine B, nine B, nine C, nine C, ten, eleven A, eleven B, twelve और थर्टीन जो भी डिटेल वो क्लिक करेंगे। यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे और रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पे फाइल स्टेटमेंट पे क्लिक करेंगे और लास्ट में सबमिट कर देंगे। इस प्रकार से रिटर्न भरी जाती है।